असलामू अलेकूम आज मैं आप लोगों के साथ चिकन आफगानी की रेसिपी शेर कर रही हूँ यह बहुत ही सिंपल और इसी है लेकिन साथ में टेस्टी भी बनती है आप लोग इसे जरूर ट्राइ करें तो चलिए शुरू करते हैं चिकन आफगानी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन चिकन में देखिए इस तरह से गैशस कर ले याने थोड़ा सा कट कर ले ताके मसाले अच्छा अंदर तक एंटर हो सके अब हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं मैरिनेट करने से पहले हम थोड़े इंग्रीडियन्स पीस लेते हैं सबसे पहले हम मिक्सर के जार में दालेंगे तीन टेबल स्पुन दही आधी छोटे से इसकी कटीवी प्यास तीन कटीवी हरी मिर्च, दस बादम और दस काजू हम इन सब ही को अच्छे से पीस लेते हैं, इक बारिक पेस्ट की तरह पीस ये पिसाओ पेस्ट अब तयार है, इसे मैं चिकन में दाल देती हूँ नेक्स्ट हम इसमें 100 ग्राइम दही दाल देते हैं फ्रेश क्रीम 50 ग्राम याने एक कुछ 3 टेबल स्पून होगा अगर आपके पास फ्रेश क्रीम ना हो तो आप दूद के ऊपर की थोड़ी सी मलाई निकालके उसे ग्राइन करके भी दाल सकते हैं एक टेबल स्पून क्रश की हुवी कसूरी में थी इसे थोड़ा सा भून ले भूनने के बाद इसे हलका सा क्रश कर ले होममेड गरम मसाला पाउडर आधा टीस्पून इसका लिंक आपको इस वीडियो के आखिर में मिल जाएगा या आप मेरे चैनल में भी सर्च कर सकते हैं अधरक लेहसुन का पेस्ट एक टेबल स्पून थोड़ा सा नमक दाल दे एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर आधा टीस्पून चाट मसाला इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चिकन में एक टेबल स्पून निम्बू का जूस भी दाल दें सौरी मैं बताना भूल गई चिकन अच्छे से मिक्स हो चुका है इसे हम एक घंटे के लिए रग देंगे मैरिनेशन के लिए घंटा हो चुका है चिकन हमारा अच्छे से मैरिनेट हो गया है एक पैन में हम तीन टेबल स्पून बटर मेल्ट कर लेते हैं बटर हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है अब हम धीरे से इसमें मैरिनेट के लिए चिकन के पिसस दाल देते हैं चिकन के सभी पीसस दालने के बाद एक मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे एक मिनिट हो चुका है अब मैं फ्लेम को मीडियम पे रख देती हूँ और हम इसे पांच मिनिट के लिए पकाएंगे पांच मिनिट हो चुके हैं चिकन के पीसस को हम टर्न करके देख लेते हैं देखे यह अच्छे से कुखो रहे हैं ऐसे ही करके सभी पीसस में टर्न कर लेती हैं सभी पीसस टर्न करने के बाद फिर से एक पांच मिनिट के लिए पकाएं पांच मिनिट हो चुके हैं चिकन हमारा दोनों साइड भी हलका सा रोस्ट हो गया है अब मैं फ्लेम को हाई पे रख देती हूँ और हाई फ्लेम पे हम चिकन को अच्छे से भून लेते हैं इते थोड़ी से ग्रेवी है ये सूपने तक हम इसे भूनेंगे इसी दवरान हमारा चिकन भी 70-80% गल जाएगा हाई फ्लेम पे चिकन को मैं ने अच्छे से रोस्ट कर लिया है देखिए इसके मसाले भी अब ब्राई हो चुके हैं जो बाखी मैरिरेट का मसाला है अब ये हम इसमें डाल देते हैं फ्लेम को हाई करके हम अब इस मसाले के साथ चिकन को भूनेंगे फ्लेम को आप एक ये दो मिनिट के लिए हाई पे रखिए एक्ट्वली हम चिकन को पहले अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं जब चिकन रोस्ट हो जाएगा तभी इन मसालों के साथ फिर से हम पकाएंगे इस तरह से करने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा चिकन में मसालों को मैंने दो मिनिट तक हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लिया है अब मैं इसमें आधा ग्लास पानी दाल देती हूँ जब यह पकना स्टार्ट हो जाए फ्लेम को लो पे रख दें और लो फ्लेम पे चिकन हमारा कम्प्लेटली अच्छे से गलने तक हम इसे ऐसे ही गलाएंगे चिकन तो हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका था लेकिन बाहर से इस तरह से पानी दाल के पकाने से चिकन अंदर तक अच्छे से पकेगा इसमें लिग बन कर देते हैं चिकन हमारा गल चुका है देखिए इसमें थोड़ी सी ग्रेवी हम ऐसे ही रख देने हैं इसे ज्यादा ड्राइ ना करें ये ग्रेवी बहुत ही ज्यादा टेस्टी होगी आप इसे रोटी से खाईए बहुत मजाएगा आपको लेकिन इस रेसिपी का एक आखरी स्टेप बाख इसलिए मैंने फैंट चेंज किया था इसमें हम जो चारकोल स्मोक है वह आसानी से दे सकते हैं इस पे थोड़े से धनिया के पत्ते भी दाल देते हैं यह आप्शनल है एक्स्ट्रा टेस्ट के लिए मैं आट कर रही हूँ अब हम फ्लेम बन कर देते हैं एक स्टील के बावल में हम जलता हुआ कोईडा रख देते हैं और इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल दें जैसे ही स्मोक निकलेगी इस पर लेट बन कर देते हैं और इसे हम ऐसे हैं पंदरा मिनिट के लिए रख देते हैं इसके ऊपर अगर कोई होल हो तो इसे आटे से बन कर दें ताके स्मोक बाहर पंदरा मिनिट हो चिके हैं यह बॉल हम निकाल देते हैं तेस्टी और डेलिशियस चिकन आफगणी अब तैयार है कॉमेंट्स में जरूर बताएं आपको मेरी आज के चिकन आफगणी की रेसिपी कैसी लगी और इसे ट्राइ भी करें आपके फैमली मेंबर्स को यह बहुत ही ज्यादा पसनाने वाली है अगर आप में मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकोन भी प्रेस कर दें इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें अस्सलाम अलेकूम